हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम स्पेसिफिकली बात करेंगे NFT क्या होते हैं और NFT में कौन कौन से रिस्क एसोसिएटेड हैं, ये जानेंगे हम इस।
इस वीडियो के साथ।
सबसे पहले समझते हैं NFT होता क्या है। N F T stand for non fungible.
Token,
अब नॉन फंजिबल मतलब क्या कि ऐसी चीज जो कि यूनिक है, जिसको आप रिप्लेस नहीं कर सकते किसी और चीज के। सिंपल सा एग्जांपल लेता हूं, सलमान भाई का बैंड। अब वो बैंड जो पहनते हैं वो उनके लिए यूनिक है, अगर वो चाहे वो बेच दे, राइट, अगर चाहे वो बेच दे तो कहीं ना कहीं वो यूनिक चीज को, वो फिजिकल चीज को कन्वर्ट करेंगे डिजिटल एसेट में और फिर आप सेल ऑफ करेंगे। मतलब ही मैं बोल रहा हूं कि वो एनएफटी राइट।
वो चीज़ को वो NFT बनाएंगे।
तो NFT जो है एक डिजिटल डिजिटल एसेट है जिसकी ओनरशिप जिसकी ओनरशिप लिंक की जाएगी either with a physical asset और with a digital item, either with a physical asset और विद अ डिजिटल आइटम। उस चीज को हम कहेंगे क्या। अब NFTs में काफी सारी चीजें आजकल आ रही है, जैसे बोलो आर्ट वर्क आ रहा है, real estate प्रॉपर्टीज आ रही है, म्यूजिक्स आ रहा है, videos आ रही है, काफी सारी चीजें आ रही है NFTs.
एक बढ़िया सा एग्जांपल देता हूँ आपको।
रिसेंटली अगर मैं आपको बताऊं तो सबसे ज्यादा highest value of the N F T जो सोल्ड ऑफ हुआ है वो हुआ है सिक्सटी नाइन मिलियन डॉलर में। ये जो देख रहे हैं नाइन मिलियन डॉलर में सेल ऑफ हुई है।
इमेजिन करो यार, पैसा ही पैसा है।
अगर आप स्पेस से अवेयर हैं तो जैसे कि अगर मैं बात करूं तो सलमान भाई ने भी खुद का NFT स्पेस लॉन्च किया है, है ना, तो अपना खुद का वो लॉन्च कर रहे हैं जहाँ पे काफ़ी सारे NFTs वो सेल ऑफ करने वाले हैं, वो चीज़ भी है। वजीर एक, एक ऐसा ऐसा प्लेटफॉर्म है जहाँ पे काफ़ी सारे NFTs बाय और सेल होते हैं।
चाहिए तो आप वहाँ जाके देख सकते।
अब मैं समझता हूँ कि यार NFTs, जैसे आपने बताया कि सर ये सेल ऑफ होंगे, तो जैसे आपको दिख रहा होगा यहाँ पे नीचे कि लोग यहाँ पे सेल ऑफ कर रहे थे। देखो ये पर्सन क्रिएटर है, इसका बिड प्राइस लगा दिया कि आपको sixty five W R X मतलब वजीर एक्स कॉइन या ninety one point six U S D में खरीदना होगा, राइट। अब इसके ऑप्शंस चल रहे होंगे काफ़ी सारे, जो भी इंटरेस्टेड है इसको आप खरीद लो। अब इसमें दिक्कत क्या है, राइट, इसमें इश्यूज क्या है, प्रॉब्लम्स क्या है NFTs में। सबसे पहली चीज NFTs में दिक्कत यह है कि यहाँ पे प्राइसिंग काफी ज्यादा वोलेटाइल हो जाता है। मतलब कि यहाँ पे प्राइसिंग फिक्स करना एक फैक्टर है, दूसरा लिक्विडिटी। मैंने चलो मान लो ये पेंटिंग खरीद ली यार, मुझे काफी अच्छी लग रही है पेंटिंग, अब पेंटिंग खरीद ली बट उसके बाद अब बेचूंगा किसको, लिक्विडिटी का कहीं ना कहीं इशू आता है, तो वो एक चीज है, प्राइसिंग का एक मेरे को है।
छोटा सा इशू मेरे को लगता है,
दूसरी चीज यहाँ पे जो है ना, ये चीज रेगुलेटेड नहीं है यार, कहीं ना कहीं गवर्नमेंट के द्वारा रेगुलेटेड नहीं है, गवर्नमेंट के द्वारा बैकअप नहीं है, तो वो चीज का भी मुझे कहीं ना कहीं रिस्क लगता है कि यार ये चीज डूब ना जाए, तो वो चीज का मेरे को थोड़ा सा रिस्क लगता है। गवर्नमेंट के द्वारा बैकअप नहीं है, प्राइसिंग जो है कंटिन्यूसली वेरी होता रहता है, और मान लो कि एक पेंटिंग का प्राइस चेंज होने से या कहीं ना कहीं इसका जो प्राइसिंग है is dependent on other factors as well, right. तो pricing is very much dependent on other factors as well, वो चीज है। रेगुलेटरी फ्रंट पे ये कहीं ना कहीं पीछे हो जाता है, बैकअप नहीं है गवर्नमेंट के द्वारा। प्लस यहाँ पे जो है ना कि मान लो कि ये पेंटिंग अब किसने बनाई है, इस ऑथर ने बनाई, अब अब मुझे कैसे पता कि इस बंदे ने बनाई है, उसका चेक करना, उसका लीगलिटी प्लस उसका कॉपीराइट इश्यूज, ये सब कहीं ना कहीं थोड़ा सा इस स्पेस में रिस्कियर है। तो हेंस इस पर्सपेक्टिव से मैं देखूँ तो ये सब चीज़ें मेरे लिए रिस्क काउंट होती है जब भी मैं NFTs में इन्वेस्ट करता हूँ या NFTs देखता हूँ, राइट। तो वही चीज़ें मैंने अपने स्लाइड्स में यहाँ पे डिटेल में कवर की हैं, यही चीज़ मैंने अपने स्लाइड्स में डिटेल में कवर की है कि ये सब risk are present in N F Ts। तो जब भी आप इन्वेस्ट भी कर रहे हो या अगर आप NFT स्पेस को देख रहे हो तो यार इन सब रिस्क को प्लीज आप कंसिडर करिए। ये सब जो भी रिस्क है NFT स्पेस रिस्क है और कहीं ना कहीं there are high chances of a fraud and the cyber attacks, because ये जो है फिजिकल एसेट को आप कहीं ना कहीं डिजिटल एसेट्स में कन्वर्ट कर रहे हो, तो उस चीज का भी आपको ध्यान रखना होगा। Till then bye bye, take care and ये बताइए कि और कौन से टॉपिक पे आपको वीडियोस चाहिए, मैं उस टॉपिक पे वीडियोस लेके आऊंगा।